नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है यश और आप सभी का स्वागत है bodybuilding Duniya में। So guys finally Naresh Surya classic complete हो चुका है और तरुण गिल एंड rohit khatri दोनों ही टॉप टेन के बाहर हैं। बाकी दोनों की फिज़िक की बात करूं तो rohit khatri ऑफ आए थे स्टेज पे, और तरुण गिल की बात करूं तो मैंने पिछले वीडियो में भी ये बताया था कि सात दिन में कोई ड्रास्टिक चेंज नहीं नज़र आने वाला। तो एज़ यूजुअल वो बहुत ख़राब शेप में थे बोल सकते हो, और उनको सही में noorkhan की फिर से ज़रूरत है, क्योंकि noorkhan के साथ जब वो काम कर रहे थे तो वो ज़रूर वो इम्प्रूव कर रहे थे, हर अपने हर शो के हिसाब से वो इम्प्रूव कर रहे थे। और जैसे ही वो अपना बेस्ट पैकेज डिस्प्ले करने जा रहे थे तभी उन्होंने अपना कोच चेंज कर दिया, जो कि मेरे हिसाब से एक अच्छा डिसीज़न नहीं है। सो आप इसमें यहाँ पे देख सकते हो कि तरुण गिल पहले शो में कैसे दिख रहे थे और अभी कैसे दिख रहे हैं। पहले उनके चेस्ट और शोल्डर पॉप करते थे, बट अभी डाउन साइज नज़र आ रहे हैं, उनके आर्म्स भी डाउन साइज नज़र आ रहे हैं। तो गाइस तरुण गिल जितना भी noorkhan को ट्रांसफॉर्मेशन कोच बोल ले, बट रियलिटी ये है कि उनके पास स्टेज का एक्सपीरियंस था, जिसके वजह से तरुण गिल स्टेज पे अच्छे दिखते थे, बट अभी वो अपने नए कोच के साथ उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। तो होप कि उनको ये चीज़ जल्दी समझ आ जाए। बाकी आपका इन, इस चीज़ में क्या थॉट है नीचे comment में बताओ। तो rohit khatri की बात करूँ तो उन्होंने जल्दबाजी में आकर कम्पीट किया, वो बिल्कुल भी स्टेज रेडी नहीं थे, बट पता नहीं उन्होंने ये डिसीज़न क्यों लिया। बाकी वो अगर कंडीशन आते तो शायद वो टॉप टेन में आ सकते थे, बट वो बहुत ज़्यादा ऑफ आए थे स्टेज पे, उनका मिड सेक्शन बिल्कुल वॉश्ड आउट लग रहा था। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक शेयर कर देना और चैनल पर नए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।